Hello and welcome friends, this is am Pachouri and you are watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और सेंसिटिव टॉपिक के बारे में। आज हम जानेंगे zip slip vulnerability के बारे में। अभी तक किसी भी YouTube channel पे अगर हम बात करें hindi चैनल्स की, तो अभी तक इसके बारे में किसी ने भी लगभग लगभग कोई भी वीडियो यहाँ पे नहीं बनाया गया है। बट मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई बार हम कॉमन टॉपिक्स के बारे में ढूंढते रहते हैं जिनके बारे में हमें पता है, और तभी कोई एक ऐसी चीज़ सामने आती है जिससे कि सबके होश उड़ जाते हैं, जैसे कि वानाक्राई रैंसमवेयर अटैक के मामले में हुआ था। तो दोस्तों अगर इन चीज़ों के बारे में हमें पहले से ही पता है तो हम अपने आप को काफ़ी हद तक सिक्योर कर सकते हैं, आने वाले खतरे से अपने आप को बचा सकते हैं। इसीलिए मैंने इस टॉपिक के बारे में जानकारी देना जरूरी समझा। तो आज हम जानेंगे zip slip vulnerability के बारे में, जो कि अपने आप में एक इतनी खतरनाक vulnerability है कि अगर ये रन हो जाए तो इसकी मदद से आप किसी भी वेबसाइट का हिडन जो डेटा है उसे एक्सेस कर सकते हैं और किसी भी तरह से उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी वेबसाइट का, ना कि सिर्फ वेबसाइट्स का, इवन एंड्रॉयड पर भी इसका इफेक्ट होता है। लेकिन इसका इफेक्ट वेबसाइट्स के अलावा सर्वर्स पे भी होता है। इन सब के अलावा अगर मैं बात करूं तो बड़ी-बड़ी कंपनीज इससे भी इफेक्टेड हैं, जैसे कि एचपी है, अपाचे है और भी कई बड़ी कंपनीज। तो आज हम जानेंगे कि वास्तव में zip slip vulnerability है क्या और किस तरह से ये काम करता है। और आपको जानकारी है, जानकर ये हैरानी होगी कि ये vulnerability हाल ही में अप्रैल में 2018 में डिस्कवर हुई है। एग्जिस्टेंस में जून में आई है सही मायने में, लेकिन अप्रैल में ही इसकी प्रेजेंस के बारे में पता चल गया था। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे zip slip vulnerability. जैसा कि नाम से पता चल रहा है, जिप मतलब ये जिप फाइल की मदद से ही ये जो अटैक है, ये जो vulnerability है, ये फैलाई जाती है या फैलती है। इसे डिस्कवर किया था ओपन सोर्स और cloud security monitoring company Snyk ने। इस अगर vulnerability के बारे में हम जानें तो इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये एकदम आ, file traversal attack की तरह या पाथ traversal attack की तरह ही ये काम करता है। पाथ ट्रेवर्सल या डायरेक्टरी traversal attack के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इन शॉर्ट आप ऐसा समझ सकते हैं कि आ, इसके अंदर पहले से रेडी की गई एक जिप फाइल होती है जिसके अंदर होता है पाथ और जिसके अंदर पाथ होता है, और अगर ये मैं जिप फाइल को हम एक्सट्रैक्ट कर देते हैं किसी भी सर्वर पे या किसी भी पर्टिकुलर लोकेशन पे, तो ये उसकी हिडन फाइल्स का जो डेटा है वो एक्सेस इसकी मदद से कोई भी जो अटैकर है वो कर सकता है। तो अभी आप हो सकता है थोड़ा कंफ्यूज्ड हों, तो हम इसे थोड़ा पहले file traversal attack की मदद से समझने की कोशिश करेंगे। File traversal attacks में जो अटैकर होता है उसका मेन जो मोटो होता है, उसका मेन पर्पस होता है कि रूट फोल्डर के आउटसाइड जो भी फाइल्स वगैरह रखी गई हैं उन्हें वो एक्सेस कर सकता है। आप इसे इन शॉर्ट में ऐसे समझ सकते हैं एक एग्जाम्पल से। मान लीजिए मैंने वेबसाइट पे चार या पांच फाइल्स को ही एक्सेस की परमिशन दे रखी है कि यूज़र इसकी चार या पांच फाइल्स को ही देख सकते हैं। बाकी जितना भी मेरा सेंसिटिव डेटा है वो मैंने प्राइवेट करके अलग रखा हुआ है या अपने ही सर्वर पे स्टोर करके अलग रखा हुआ है, लेकिन वो एक्सेसिबल नहीं है किसी के भी ज़रिए। तो file traversal या पाथ traversal attack की मदद से कोई भी जो अटैकर है उन फाइल्स को देखने में सक्सेस हो जाता है जो उसके आउटसाइड में रखी हुई है। तो ऐसे ही जिप अगर हम बात करें zip slip vulnerability की, तो ये भी बिल्कुल ऐसे ही काम करती है, लेकिन इसमें जो फाइल होती है zip slip vulnerability के अंदर जो फाइल जिप करके रखी जाती है उसके अंदर पाथ होता है आ, उन फाइल्स का, मतलब वहां तक पहुंचने का पाथ होता है जहां से कि वो रूट फोल्डर के आउटसाइड पहुंच जाए और उन फाइलों को देख सकें। अगर ये रन हो जाता है तो फिर आउटसाइड की फाइल्स जो होती हैं रूट फोल्डर के, उन्हें कोई भी अटैकर आसानी से एक्सेस कर सकता है। इसमें किसी का भी प्राइवेट डेटा हो सकता है। तो इसे चाहे क्लाइंट साइड्स की तरफ से भी ये हो सकता है और सर्वर साइड की तरफ से भी हो सकता है। तो इसमें अब हम देखेंगे कि भाई फाइल तो अगर जो स्क्रिप्ट है जो जिप फाइल के अंदर एक्सट्रैक्ट करने के बाद रन हो जाती है, अगर मान लीजिए इसमें कोई मैलिशियस कोड लिख दिया जाए, इसमें कोई आ, पेलोड जोड़ दिया जाए या मतलब कोई भी एग्जीक्यूशंस वाली कोई भी फाइल इसमें जोड़ दी जाए और ये रन कर जाए, तो इससे ना कि सिर्फ आपको पाथ का पता चलेगा बल्कि कई बार सेंसिटिव जो इन्फॉर्मेशंस हैं उन्हें भी अटैकर आसानी से निकाल सकता है। तो ये अपने आप में काफ़ी डिफिकल्ट है, इसे हम प्रैक्टिकली भी जानने वाले हैं। तो इसे आप देखिए, सिंह के वाइट पेपर में उसने एक कोड के जरिए समझाने की कोशिश की थी कि ये किस तरह से काम करता है। जो लोग कोडिंग के बारे में थोड़ा भी जानते हैं वो यहाँ इस कोड की मदद से थोड़ा समझ सकते हैं कि यहाँ पे इस कोड में फाइल f इक्वल टू लिखा हुआ है new file directory dir e dot get name. तो e डॉट गेट नेम अगर कॉन्केटनेट यानी कि कॉन्केटनेट कर देता है टारगेट की डायरेक्टरी के साथ, तो इसमें कोई वैलिडेशन नहीं है। तो इससे क्या होगा कि उसकी लोकेशन उसे मिल जाएगी, पाथ उसे मिल जाएगा और ये जो पाथ है ऑटोमेटिकली कॉपी हो जाएगा और f वाली फाइल में ये कॉपी हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं आई ओ यूटिल्स की मदद से वो जो पाथ है वो कॉपी हो जाएगा और इससे फिर कोई भी अटैकर डायरेक्टली उस जगह पहुंच जाएगा जो कि हिडन प्लेस है। तो आप समझ गए होंगे, ये तो एक एग्जांपल के तौर पे उन्होंने समझाने की कोशिश की थी। मैं आपको प्रैक्टिकली कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ। इसके बारे में पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन काफ़ी टाइम लगता है, इसीलिए मैंने पूरी वेबसाइट्स आपको दिखा दी। यहाँ पे ये सिनिक डॉट आई ओ की वेबसाइट है, उन्होंने इस वल्ने की, इस vulnerability के बारे में पूरी तरह से यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। आप चाहें तो वाइट पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। एंड जो कोड के बारे में मैं आपको बता रहा था वो कोड यहाँ पे डिफाइन करने की कोशिश की गई है। तो ये सारा कुछ यहाँ पे है। अब आप देखिए, आप अपनी प्रोजेक्ट, कोई भी आपका प्रोजेक्ट है वो वल्नरेबल है या नहीं है, वल्नरेबल कोड है उसके अंदर या नहीं है, तो उसके लिए इन्होंने अलग अलग दिए हैं, Java, Groovy, JavaScript, dot net, Go. तो इनमें अगर वल्नरेबल कोड आपकी वेबसाइट कंटेन करती है तो आप यहाँ से उन कोड्स को चेक कर सकते हैं। सेकेंडली, आप देखिए गिटहब पे भी इनका पूरा प्रोजेक्ट है प्रैक्टिकल के लिए, जो कि मैं आपको अब करके दिखाने वाला हूँ कि वास्तव में ये काम किस तरह से करता है। तो zip slip में आप देखिए कि wide spread critical archive extraction जो भी मैं आपको बता रहा था वो सारा कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। और इन सब के अलावा अफेक्टेड लाइब्रेरी कौन कौन सी हैं, तो इनमें अफेक्टेड लाइब्रेरीज की डिटेल दी गई है। आप देख सकते हैं अनजिपर एडीएम जिप प्रोडक्ट का नाम लिखा हुआ है, लैंग्वेज लिखी हुई है और वल्नरेबल है या नहीं, कब फिक्स किया गया और सीवीई नंबर, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। जो फिक्स हो चुके हैं उनके बारे में भी और जो नहीं हुआ है उनके बारे में, तो पूरी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी और इन दोनों डायरेक्टरीज का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो फिलहाल इतना तो समझ ही गए, अब हम थोड़ा प्रैक्टिकल की तरफ थोड़ा आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये जो है गिटहब पे तो विंडोज़ के लिए अलग है और यूनिक्स वगैरह के लिए अलग है। तो देखिए मैंने यहाँ पे यूनिक्स पे मैं आपको करके दिखाता हूँ ये वास्तव में आ, क्या होता है। तो इसकी मदद से ये कैसे काम करता है इसी कोड के अकॉर्डिंग मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। एंड आई विल ट्राई कि uh, उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ जाएगा। मैंने पहले से इसे क्लोन आ, मतलब डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। एल एस सी डी करके हम यहाँ चलेंगे, आ, जो भी हमारी फाइल है zip slip vulnerability, तो ये मैंने यहाँ फाइल का नाम लिख दिया। उसके बाद एल एस कर लेते हैं। इसमें देखिए आर्चीव करके एक फाइल है, तो हमें जाना है आर्चीव। उसके बाद आपको करना है एल एस। तो आप देखिए विंडोज़ के लिए कर रहे हैं तो विंडोज़ के लिए भी और यूनिक्स के लिए कर रहे हैं तो यूनिक्स के लिए भी। एग्जैक्टली इसमें क्या है कि जो जिप फाइल है जब आप उसे एक्सट्रैक्ट करेंगे तो उसके अंदर हिडन जो डॉट डॉट स्लैश करके आप पार्ट देते हैं वो रन अप हो जाएगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा और जो सर्वर है उससे कनेक्ट होने की ये कोशिश करेगा, ऑटोमेटिकली डायरेक्टरी बन जाएगी। हम कर लेते हैं उसे, मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ आपको अनजिप। तो यहाँ मैं कोड दे रहा हूँ अनजिप, और अनजिप हम कर रहे हैं यहाँ पे एक इसकी जो फाइल है उसे, तो मैं यहाँ कर रहा हूँ zip slip win dot zip, तो हम इसे अनजिप कर रहे हैं। आप देखेंगे मैंने पहले इसे किया हुआ है तो शायद इसलिए आ गया। आप देखिए जैसे ही मैंने एक्सट्रैक्ट किया, यहाँ इसके अंदर की फाइल तो आई, तो यूज़र जो होगा उसे लगेगा सिर्फ फाइल आई है, लेकिन इसके साथ साथ ये जो कोड था जो कि पार्ट ट्रेवर्सल अटैकिंग के लिए डाला जाता है ये भी इसमें एग्जीक्यूट हो गया और टेम्प नाम के फोल्डर में evil dot T X T करके फाइल जो थी वो वहाँ पे रन अप हो गई। तो अब ज़रूरी नहीं है कि इस लोकेशन पे evil dot T X T file हो, इस लोकेशन पे कोई मैलिशियस कोड भी हो सकते हैं, स्क्रिप्ट भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो ये था, मैं आपको थोड़ा विंडोज़ दिखा देता हूँ कि किस तरह से ये काम कर रहा है। आ, ये जो है zip slip मैंने विंडोज़ के लिए डाउनलोड किया हुआ था। मान लीजिए मैं इसे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हेयर। तो जैसे ही एक्सट्रैक्ट किया आप देखेंगे यहाँ पे वो फाइल आई, उसके साथ साथ फोल्डर आया, फोल्डर के अंदर जो इविल वाली फाइल थी वो भी आ गई यहाँ पे। लेकिन अगर आप इसे सही मायने में देखें एक सर्वर पे ये किस तरह से काम करेगी, तो आप यहाँ देख सकते हैं इसकी पूरी इंफॉर्मेशन।
वास्तव में ये जो फाइल है कहाँ पे रन अप हो रही है, आप ये देखिए यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, लेकिन हमें दिखाई दे रहा है सिर्फ टेम्प। तो यही इस अटैक को करने का प्रोसेस है। इसी की मदद से जैसे ये फाइल एक्सट्रैक्ट होती है तो सर्वर पे ये जो इन्होंने कोड दिया हुआ है, ये तो सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे दिया गया है, हालांकि इसका प्रैक्टिकल वीडियो भी है कि पूरा किसी भी सर्वर के आउटसाइड के पाथ को जो डिस्कवर करना है वो किस तरह से हेल्प करेगा। बाकी आप समझ गए होंगे कि इस एग्जीक्यूटिबल फाइल के अंदर पूरा पहले से फाइल के साथ साथ जो ये पाथ ट्रेवर्सल जो कोडिंग है वो भी दी गई है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। इससे रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप हमें comment बॉक्स में लिख के comment करें एंड ऐसी ही बेहतरीन इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहें YouTube channel Masters in Ethical Hacking. Thank you friends, good bye.